हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Champaran technical classes में। तो कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं आज जो आप लोगों का Bihar engineering University के बीटेक फिफ्थ सेमेस्टर के बच्चों का जो मैकेनिकल ब्रांच के बच्चे हैं उनका Heat Transfer यानी कि एचटी का आज एग्ज़ाम हुआ है, उसका क्वेश्चन जो है आज हम लोग देखने वाले हैं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या पूछे गए थे और उसके राइट आंसर क्या है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो कितना सही है। इस बार का क्वेश्चन जो है बहुत ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन बहुत ईजी था और साथ ही साथ जो सब्जेक्टिव थे वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही सब्जेक्टिव पूछे गए थे। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन को देखते हैं तथा उसके ऑब्जेक्टिव को मिलाते हैं कि क्या ऑब्जेक्टिव मेरा बनाया हुआ सही है या गलत है। तो ये वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर ले तथा बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको आगे भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आगे वाले सब्जेक्ट का, उसका वीडियो भी सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। और साथ ही साथ BEU यानी कि Bihar engineering University से रिलेटेड सही प्रकार की जानकारी सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। और अगर अभी तक आप पिछले आपका जो एग्ज़ाम हुआ था फ्लूइड में सीनरी का, उसका अगर नहीं देखे होंगे तो वो वीडियो भी आप देख लीजिए, हमारे चैनल पे आपको वो मिल जाएगा। तो ये वीडियो में आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, heat transfer takes place as per. तो Heat Transfer जो है वो किस लॉ से टेक्स प्लेस करता है? तो zeroth law of thermodynamics, first law of thermodynamics, second law of thermodynamics और किरचॉफ लॉ, ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री जो है सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ये राइट आंसर है। ये क्वेश्चन जो है आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर आपके पूछे गए थे। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, as the temperature increase the thermal conductivity of gas, यानी कि अगर टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो थर्मल कंडक्टिविटी जो है गैस का वो इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा या कांस्टेंट रहेगा या increase up to ten certain point then decrease. तो आपका इसमें आप लोगों को पता होगा कि लिक्विड का जो है वो टेम्परेचर बढ़ाने पे डेंसिटी घटता है और थर्मल कंडक्टिविटी जो है घटता है। ये किसका होता है? ये लिक्विड का होता है। पर आपका यहाँ की क्या पूछा हुआ है, सॉल गैस का पूछा है, तो गैस में टेम्परेचर को बढ़ाइएगा तो आपका थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो भी बढ़ जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बी का। क्वेश्चन नंबर सी है unit of thermal conductivity in SI unit. SI unit में आपका थर्मल कंडक्टिविटी यानी कि के का यूनिट पूछ रहा है, किसका? के का थर्मल कंडक्टिविटी का यूनिट पूछ रहा है। तो आप लोगों को पता होगा कि के का यूनिट क्या होता है, वाट पर मीटर केल्विन, या अगर वाट को आपको जूल पर सेकेंड में लिख दे तो जूल पर सेकेंड मीटर केल्विन। तो यहाँ देख लीजिए joule per second metre kelvin नहीं है, यहाँ आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ दे दिया है वन एंड थ्री बोथ, यानी कि इसको आपको दे दिया है। तो यहाँ क्या होना चाहिए था, joule per second metre kelvin अगर आपका रहता तो ये ऑप्शन भी हो जाता है, लेकिन यहाँ पे joule per second metre kelvin नहीं है, joule per metre square second है, तो ये आपका नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सी का। क्वेश्चन नंबर डी है आपका, the critical radius of insulation for cylinder is equal to equal to यानी कि क्रिटिकल रेडियस जो है वो सिलेंडर का कितना होता है। यहाँ एच दिया हुआ है कन्वेक्टिव Heat Transfer कोफिशिएंट और के दिया हुआ है थर्मल कंडक्टिविटी। तो आप लोगों को पता होगा कि आरसी ऑफ सिलेंडर जो होता है, क्या होता है, आरसी ऑफ सिलेंडर जो होता है वो के बाई एच होता है। क्या होता है, के बाई एच, यानी कि K insulated by H of air, यानी कि thermal conductivity of conduction by thermal conductivity of convection. ये आपका के बाई एच जो होगा thermal conduct radius of critical radius of insulation of cylinder आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है वो डी का राइट आंसर होगा। अगर यहाँ पे आपका स्फीयर पूछ दिया रहता तो टू के बाई एच यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाता, लेकिन आपको पूछा गया था क्या सिलेंडर, तो आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है के बाई एच ये राइट आंसर होगा। आपका एक नंबर क्वेश्चन है यानी कि पाँच नंबर क्वेश्चन है, the thermal resistance of a hollow cylinder is represented as, यानी कि थर्मल रेसिस्टेंस जो है आर टी एच वो हॉलो सिलेंडर का कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप लोग निकाले होंगे कि हॉलो सिलेंडर का थर्मल थर्मल रेसिस्टेंट जो होता है L N R two by R one by two pi K L होता है, क्योंकि यहाँ पे एरिया जो आपका क्या हो जाएगा टू पाई के एल को आप फ्यूरियर लॉ में डालिएगा minus K D T by D X और उसको इंटीग्रेट कीजिएगा तो आपका इतना जो है थर्मल रेसिस्टेंस आ जाएगा L N R two by R one two pi K L, यानी कि option number third. Question number six है आपका, the hydrodynamic and thermal boundary layer are identical at Prandtl number equal to. तो आपका ये भी क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है वन ये राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर जी है, in a shell and tube heat exchanger baffles are provided on the shell side too, यानी कि shell and tube type heat exchanger में वेफल्स जो है वो कहाँ किस साइड प्रोवाइड किया जाता है और क्यों प्रोवाइड किया जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है prevent stagnation of the shell side fluid, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर जी का। क्वेश्चन नंबर एच है आपका, in a heat exchange it is observe that delta T one equal to delta T two, where delta T one is the temperature difference between the two single phase fluid stream at one end and delta two is the temperature difference at the other end. This heat exchange this heat exchanger is, यानी कि ये Heat एक्सचेंजर जो है वो कौन सा Heat एक्सचेंजर है। अगर आपका क्या दिया हुआ है डेल्टा टी वन बराबर डेल्टा टी टू दिया हुआ है, तो आप खुद बना लीजिए ना, आपको पैरेलल फ्लो और काउंटर फ्लो ये सब बनाने तो आता होगा। तो पैरेलल फ्लो में अगर आप बनाइएगा तो पैरेलल फ्लो में क्या होता है, एक इधर से जाएगा तो एक इधर से जाता है, जाता है ना। पैरेलल फ्लो में आपका पैरेलल फ्लो में तो सेम डायरेक्शन में जाती है, यानी कि आपका हॉट फ्लूइड जो है ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा और कोल्ड फ्लूइड जो है नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा। तो यहाँ आपका डिफरेंस ज़्यादा होगा, यहाँ आपका डिफरेंस कम होगा। उसी प्रकार आपका काउंटर फ्लो में है, जो काउंटर फ्लो में कैसे जाएगा, ये आपका हॉट फ्लूइड ऊपर से नीचे जाएगा और कोल्ड फ्लूइड जो है नीचे से ऊपर जाएगा। तो यहाँ आप लोग देख लीजिए, यहाँ ग्राफ में आप देख रहे होंगे कि दोनों जगह का डेल टी वन और डेल टी टू जो है वो सेम आ सकता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड जो है आपका और काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि डेल्टा टी वन बराबर डेल्टा टी टू जो है वो आपके काउंटर फ्लो हीट एक्सचेंजर में ही होता है। और कंडक्शन और इवेपोरेटर में तो कभी नहीं होगा, क्योंकि आपका एक जो है वो कांस्टेंट रहेगा और एक वेरी करेगा। तो यहाँ पे कभी भी सेम आपका delta T one delta T two नहीं रहेगा। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एच का। क्वेश्चन नंबर आई है आपका, which of the following is the case of heat transfer by radiation. Radiation के द्वारा कौन सा Heat Transfer होता है, कौन सा केस है Heat Transfer का। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है इसमें heat from sun wearing your face is आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर जे है, what is the basic equation of radiation from which all other bodies of radiation equation can be derived. तो आप ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपका, आप लोगों को पता होगा कि सभी इक्वेशन जो है किससे डिराइव होते हैं, तो प्लैंक्स इक्वेशन से आपके डिराइव होते हैं। तो ये थे आपके दस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके राइट आंसर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो का लाभ ले सके और इसको अपने जो आप अभी बनाए होंगे वो उससे मिला सकें कि कितना ऑब्जेक्टिव जो है मेरा सही हुआ है, और बाकी सब जो सब्जेक्टिव है वो आप लोग बनाए ही होंगे। तो ये क्वेश्चन जो है मॉडरेट क्वेश्चन था, आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था। तो ये वीडियो अधिक से अधिक आप लोग शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो का लाभ ले सकें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। नेक्स्ट एग्जाम में भी आप प्रीवियस ईयर ही कुछ पढ़ के जाइए और साथ ही साथ नोट्स भी पढ़ के जाइए, क्योंकि प्रीवियस ईयर बहुत सारे पूछे जा रहे हैं, तो प्रीवियस ईयर पे ध्यान अवश्य दीजिए। धन्यवाद, आपका दिन।